वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबान, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं ममता चोपड़ा। जिंदगी में यूं तो बहुत सी मुश्किलें सभी के लिए होती हैं, लेकिन जो लोग इन मुश्किलों को पार पाते हुए आगे बढ़ जाते हैं, अपनी राहें खुद चुन लेते हैं, फिर जिंदगी भी उनका साथ देने लगती है। और आज की हमारी Tejasvini तो एक ऐसी महिला हैं जिन्होंने उम्र के इस पड़ाव पर भी तमाम मुश्किलों को दरकिनार करते हुए सबको दिखा दिया कि वो आज भी बहुत कुछ हासिल करने का जज्बा रखती हैं और हासिल कर भी रही हैं। आज की हमारी Tejasvini है तीन बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और एक बार साहित्य नाटक अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित जानी मानी अभिनेत्री Surekha Sikri जी।
सर्वश्रेष्ठ सह अभिनेत्री के लिए बधाई हो की अभिनेत्री श्रीमती Surekha Sikri को रजत कमल दिया जाता।
For her compelling performance as a matriarch with a modern attitude.
छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के मंच पर फिल्म बधाई हो के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के सम्मान से पुरस्कृत जानी मानी अभिनेत्री Surekha Sikri. चौहत्तर साल की उम्र में तीसरा राष्ट्रीय पुरस्कार ग्रहण करने वाली सुरेखा जी ने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से अभिनय का कहरा सीखा और फिर 1977 में किस्सा कुर्सी का से शुरू हुआ फिल्मों का सफर तमस, परिणति, सलीम लंगड़े पर मत रो जैसी कई बेहतरीन फिल्मों से होता हुआ जुबेदा, सरफरोश, रेनकोट, देव डी समेत अनेक फिल्मों के जरिए इस नए साल 2020 में रिलीज होने वाली शीर कोरमा, घोस्ट स्टोरीज तक लगातार जारी है। रंगमंच में योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और फिर फिल्म तमस और फिल्म ममो के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त सुरेखा जी के टीवी सीरियल्स की भी लंबी फेहरिस्त है। लेकिन धारावाहिक बालिका वधू ने घर घर में उन्हें दादी सा की पहचान भी दिलाई और नेगेटिव रोल के लिए पुरस्कार भी। एक साल पहले हुए ब्रेन स्ट्रोक के बाद वापसी करने वाली सुरेखा जी आज जिंदगी की जंग में भी पीछे नहीं हैं। अभिनय के क्षेत्र में अपनी बेहतरीन अभिनय क्षमता के लिए पहचानी जाने वाली तीन बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित रंगमंच, फिल्म और टीवी अभिनेत्री Surekha Sikri ही हैं हमारी आज की Tejasvini.
तो आइए करते हैं सुरेखा जी से मुलाकात। सुरेखा जी, सबसे पहले आपको ढेरों शुभकामनाएं आपके तीसरे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के लिए।
Thank you.
जाहिर है बहुत बड़ी उपलब्धि है ये, क्योंकि आपने जो अपना पहला राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार लिया था, हासिल किया था, तब आप सिर्फ तैंतालीस साल के थे और अब आप चौहत्तर साल के हैं और इस पड़ाव पर आपने ये पुरस्कार हासिल किया। कैसे बना के रखती हैं ये जज्बा?
करना पड़ता है, so pressure of things, you have to rise to the occasion.
बधाई हो फिल्म के लिए आपको पुरस्कार मिला है। बधाई हो में ऐसा क्या खास था कि जब आपको फिल्म ऑफर की गई तो आप इस विषय की तरफ आकर्षित हुई?
ज़रूर हुई। इतना अच्छा लिखा हुआ था ये रोल, इट वाज एक्टर का ड्रीम रोल था ये एक तरह से। जैसे मैंने पहली बार सुना ये प्ले, ये स्क्रीन प्ले पहली बार सुना मैंने, तो मैं, मैं सोच रही थी कि काश मैं ये रोल कर पाती, because I think I can do it. The way it's been written, I think I can do it. I was very sure I could do it.
And you were able to do it. और यही नहीं बल्कि आपको पुरस्कार भी मिला उसके लिए।
And I was, हाँ, वो उनकी मदद से बस हो गया आराम से सब।
आपने अभी भी आपको सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है, बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का पुरस्कार मिला है। पहला पुरस्कार आपको मिला था तमस फिल्म के लिए, सपोर्टिंग एक्ट्रेस।
हाँ, तमस के लिए, करेक्ट, यस।
दूसरा पुरस्कार आपको मिला था ममो फिल्म के लिए, बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस। अब एक बार फिर बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस। कभी ये इच्छा हुई थी आपकी कि लीड एक्ट्रेस का भी रोल मिलना चाहिए, या क्योंकि आजकल तो सब तरह के रोल लिखे जाते हैं, सब उम्र के लिए,
कई बार ऐसी इच्छा हुई, कई बार ऐसी भी इच्छा हुई, because it's a distinction to be a lead actress. It's quite a distinction. It's a challenge which I think I can handle.
लेकिन आजकल ये भी कहा जाता है ना सुरेखा जी कि जो सपोर्टिंग एक्टर्स होते हैं आ, उनको देखकर करेक्टर्स लिखे जाते हैं, करेक्टर रोल्स का आजकल बहुत प्रभाव है। तो क्या आपको शुरू से ही करेक्टर रोल्स, कुछ खास तरह के करेक्टर रोल्स हैं जो ज़्यादा पसंद आए? क्या कुछ ऐसी खास रुचि रही आपकी एक एक्टर होने के नाते, या फिर आप हर चैलेंज को लेने को तैयार रही?
मैं हर चैलेंज को लेने के लिए तैयार हूँ और मुझे इस तरह के कैरेक्टर रोल्स पसंद हैं जिनके नीचे कुछ ऐसी साइकोलॉजिकल अंडर करेंट्स होते हैं, किस तरह वो बिहेव करते हैं, किस तरह बोलते हैं, रिएक्ट करते हैं, वो जानना ज़रूरी है मेरे लिए। मैं ज़्यादा सोचती हूँ उसके बारे में। कितने भी डायमेंशन का एक कैरेक्टर हो, एक अच्छा ह्यूमन बीइंग हो या कैसा भी हो, उसको, उसको कर पाना मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी।
ये बताइए सुरेखा जी, जैसे आपने गोविंद निहलानी जी, श्याम बेनेगल जी जैसे दिग्गज फिल्मकारों के साथ काम किया उस दौर में, और वहीं बधाई हो में आपने आज के युवा फिल्मकारों के साथ और आज के युवा कलाकारों के साथ काम किया, क्या फर्क रहा आपके अनुभव में?
जिनको आप दिग्गज कह रही हैं उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला मुझे।
अब की बार अमित शर्मा जी हैं, अमित रविंद्रनाथ शर्मा, बहुत ही टैलेंटेड एक युवा फिल्म डायरेक्टर हैं वो,
जी।
और उनका जो सेंस ऑफ रिदम जो है हर सीन का, वो भी बहुत निखरा हुआ है।
तो जाहिर है कि आप सामंजस्य बिठाना आपके जैसे एक सधी हुई कलाकार के लिए, एक्टर्स के लिए बुरा बिल्कुल मुश्किल नहीं था। लेकिन ये बताइए सुरेखा जी कि क्या आपको एक्टिंग करने का मन शुरू से था? क्या आप प्लानिंग करके एक्टिंग की फील्ड में आई?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
कैसे आई फिर?
By miss by fluke.
By fluke. <laughs> कैसे था वो फ्लूक?
फ्लूक ऐसा था कि my sister wanted to join NSD, तो वहाँ से उन्होंने फॉर्म मंगा रखा था अपने लिए। तो एक दिन मेरी माँ जी ने, माँ ने कहा कि भैया आप तुम भी साइन कर दो इस फॉर्म को, भर दो प्लीज़, भेज दो इसको, why don't you fill this form. तो वो मैंने किया, तो दैट हैपेंड बाय चांस, तो I enter this field by chance.
Okay okay, जब आप फील्ड में आई तो आपने सीखा कि फिल्म मेकिंग क्या होता है, ये सब कुछ क्या है आने के बाद?
वो नहीं, वो थिएटर की फील्ड थी। I am speaking of NSD.
Right, मतलब वो तो दौर बड़ा अलग था, उन्नीस सौ पैंसठ अड़सठ का वो दौर था जब आप एनएसडी में आ गई थी।
हाँ हाँ जी हाँ,
तब तो बहुत कम लड़कियां आती होंगी ना एनएसडी में?
बहुत कम। हम लोग कोई सात लड़कियां थी एक ही बैच में, और छह लड़के थे।
<laughs> अच्छा, लड़कियां ज्यादा थी।
हाँ, लड़कियां ज़्यादा थीं
अच्छा,
और अच्छा था वो, सब लोग खुश थे कि भैया लड़कियां तो बहुत ही ज़्यादा दबंग हैं, लड़कों से उनको दबा रही थी किसी तरह से। <laughs>
तो क्या कुछ सीखा? कौन से ऐसे दिग्गज शिक्षक थे वहां पे जिन्होंने आपको गुर सिखाए एक्टिंग के?
अलकाजी साहब थे, he was the director of the of N S of National School of Drama.
और अलकाजी साहब तो बहुत डिसिप्लिन, अनुशासन।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा उन्होंने जो हमें सिखाया, ही बहुत ही बहुत, he is a wonderful teacher, wonderful teacher. बहुत कुछ सिखाया उन्होंने, जो भी मुझे आ, समझ में आता है एक्टिंग के आर्ट और क्राफ्ट के बारे में, वो उन्होंने सिखाया।
इब्राहिम अलकाजी साहब के लिए बोला जाता है कि वो अपना हर विषय पर बहुत गहरी रिसर्च किया करते थे। आप भी क्या अपने रोल की तैयारी के लिए कुछ इसी तरीके से रिसर्च करते हैं? कैसे तैयार करते हैं अपने आप को किसी रोल के लिए?
मैं रिसर्च इस तरह करती हूँ कि बार बार स्क्रिप्ट को पढ़ती हूँ, तो ये कैरेक्टर, ये किरदार किस तरह की बातें कर रहा है और क्यों कर रहा है, उसके पीछे क्या कारण है, ये मैं जानने की कोशिश करती हूँ।
बहुत ज़रूरी होता है वो जानना मेरे लिए, the psychological undertones of that character, उसके मन में क्या है, घुमड़ रहा है, और बाकी किरदारों के साथ उसकी क्या रिलेशनशिप है।
जब आपने एनएसडी से पास आउट किया उसके बाद आपने आपने काफ़ी लंबा समय एनएसडी रेपर्टरी में बिताया, तो क्या कुछ खास होता था वहाँ पर?
हम्म। वहाँ पे एक एक ख़ास स्टैंडर्ड काम का मेंटेन करके रखते थे सब लोग, डिसिप्लिन के साथ काम करना। और अलकाजी साहब ने हमें सिखाया है कि श्रद्धा, काम के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए।
थिएटर से आपको बहुत प्यार था, आपने काफ़ी लंबे समय तक थिएटर किया है सुरेखा जी, तो टीवी में क्यों आने का विचार आया?
हम्म।
हालांकि आजकल तो सभी लोग सोचते हैं कि एनएसडी से पास आउट करने के बाद टीवी या फिल्म्स में ही जाया जाए, इसी को एक करियर लिया जाता है, लेकिन उस समय तो आपने काफ़ी लंबा समय रेपर्टरी में भी बिताया, तो टीवी का रुख कैसे किया?
जी हाँ, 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 हम्म। टीवी का इस तरह रुख हुआ कि I happen to leave Delhi and move to Bombay. तो बॉम्बे में जैसे मैं पहुंची वहाँ मुझे कुछ ऑफर्स भी आए और टीवी में मैंने उससे पहले भी काम कर चुकी थी विथ मृणाल सेन जी and with some English company.
अच्छा, Okay.
वो टेलीविज़न के शोज़ थे।
आपकी पहली फिल्म याद है आपको?
हाँ, मुझे याद है पहली फिल्म।
कौन सी थी वो फिल्म और क्या रहा था अनुभव?
एक फिल्म का नाम था परिणति। वो राजस्थान की एक फोक स्टोरी पे उस पे आधारित है और विजय दांदेता जी उसके राइटर थे।
आधारित थी। हम्म। जी।
बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है।
तो जब तमस का रोल आपको मिला तो आपने कैसी तैयारी की, क्योंकि वो पार्टीशन के टाइम पर आधारित थी वो फिल्म और बहुत इंटेंस फिल्म थी वो।
बहुत ज़्यादा इंटेंस थी और वो राइटर भी बहुत अच्छे आदमी थे, बहुत शरीफ सज्जन पुरुष थे वो, भीष्म साहनी जी।
जी बिल्कुल।
हम्म, अच्छा लिखा उन्होंने, बहुत महसूस करके लिखा।
और आप जब टीवी पे आई तो इस वक्त तक तो सब लोग आपको दादी सा के नाम से जानते हैं, घर घर में मशहूर हैं आप <laughs> दादी सा के नाम से। बालिका वधू एक ऐसा सीरियल है जो लगभग आठ साल तक चला था सुरेखा जी, बड़ा लंबा समय होता है आठ साल।
हाँ, आठ साल, आठ साल, यस।
तो आपकी तो दिनचर्या ही बालिका वधू के आसपास घूमती होगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
कितना मुश्किल होता है ये डेली सोप करना?
मुश्किल नहीं है इतना, एक बार आप उस कैरेक्टर में रम जाएं और मुश्किल नहीं है कि सबको इतना पसंद आ रहा था।
पर व्यस्त नहीं हो जाता था काम?
व्यस्त हो जाता है।
लेकिन आपको इस सीरियल के लिए बेस्ट एक्ट्रेस नेगेटिव रोल का अवार्ड मिला। <laughs>
हाँ, वहाँ वो नेगेटिव रोल को लेकर एक अजीब तरह का वो आइडिया था कि वो पहले जो रोल लिखे जाते थे वो बड़े टू डायमेंशनल कैरेक्टर्स होते थे, वो इस तरह आंखें मटका मटका के वो बहू को सुना रही हैं, बहुत ही कन्वेंशनल स्टाइल था उसका। तो मैं उस तरह से नहीं करना चाहती थी। मैं सोचती थी कि एक यथार्थ पे आधारित हो ये रिएक्शन इस कैरेक्टर के, उसका अपना यथार्थ भी है और उसकी जस्टिफिकेशन जो थी, जो कर रही है जो नहीं कर रही है, उसके पीछे भी जो कारण थे उसके, उसका बैकग्राउंड जो था कैरेक्टर का, उसी हिसाब से मैंने उसको खेलना शुरू किया।
चलिए सुरेखा जी के साथ आगे भी बातचीत जारी रहेगी, क्योंकि सुरेखा जी ने ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव तो देखे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात कि लगभग एक साल पहले जब उन्हें ब्रेन स्ट्रोक हुआ, उसके बाद से वो कैसे रिकवर कर रही हैं कि आज भी वो अपने किस प्रोग्राम के लिए और किस फिल्म के लिए प्रमोशन में जुटी हैं, बताएंगे आपको ये सब, लेकिन फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। आप देखते रहें Tejasvini. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Tejasvini, जिसमें आज हम बात कर रहे हैं बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के रोल के लिए नेशनल फिल्म अवार्ड से सम्मानित जानी मानी अभिनेत्री Surekha Sikri जी से। अ, सुरेखा जी, आपकी फिल्मों की फहरिस्त की अगर हम बात करें तो आपने फिल्मों में अलग-अलग दौर देखे हैं। पचास साल से ज़्यादा का समय तो आपको एक्टिंग करते हुए ही हो गया है।
हम्म, हम्म।
इस दौर में आपकी शुरुआती फिल्मों से आज का दौर कितना अलग है? शुरुआती फिल्मों की बात अगर शुरू करना चाहें तो किस्सा कुर्सी का, सलीम लंगड़े पर मत रो, कुछ यादें हैं इन फिल्मों की आपके पास?
यादें भी हैं। मैं बहुत कच्ची थी, फिल्म शूटिंग का मुझे इतना तजुर्बा नहीं था। एंड uh, मैंने वो किस्सा कुर्सी का कुछ सीन्स भी देखे जिसमें I could have corrected myself कि क्या नहीं करना चाहिए। वो मतलब उस वक्त मेरी समझ ज़्यादा नहीं थी फिल्म को लेकर, कंटिन्यूटी को लेकर ख़ास तौर से। कुछ सीन्स ऐसी थे जो कि बीच रफ्तार में रुक गए थे, तो उसी तरह से उनको रिज्यूम करना ज़रूरी होता है।
और कौन-कौन सी फिल्में हैं जो आपको लगता है कि आपके लिए अहमियत रखती हैं?
परिणति, and Salim Langde Pe Mat Ro and Kissa Kursi Ka, that was like, it was a good learning experience for me.
आज के दौर को कैसे देखती हैं आप, क्योंकि आजकल का दौर बहुत फास्ट फॉरवर्ड दौर हो गया है, तब से अब तक बड़े चेंजेस आ गए हैं।
काफ़ी चेंजेस आ गए हैं और आजकल उस तरह के किरदारों में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता है जिनके कई सारे ह्यूमन डायमेंशंस होते हैं, उनको उनको दिखा पाना या उनके बारे में लिख पाना बहुत बड़ी बात होती है, तो वो अब ज़्यादा सामने नहीं आते हैं।
क्या महसूस करते हैं आप? कई पुरस्कार पा चुकी हैं, चाहे हम स्क्रीन अवार्ड्स की बात करें, फिल्म फेयर अवार्ड्स की बात करें, टेली अकेडमी अवार्ड्स की बात करें या फिर नेशनल फिल्म अवार्ड्स की बात करें। इतने सारे पुरस्कारों के बीच ये राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार आपके लिए खुद व्यक्तिगत तौर पर क्या अहमियत रखते हैं?
मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत रखते हैं, क्योंकि इसमें ज़ाहिर होता है कि, कि कुछ लोगों ने समझा कि मैं इस लायक हूँ कि मुझे ये अवार्ड मिले। मेरा काम देखकर कुछ लोगों को लगा होगा, ये सोच के अच्छा लगता है कि कुछ लोगों ने ऐसा सोचा होगा मेरे काम के बारे में।
सुरेखा जी, बहुत हिम्मत चाहिए ज़िंदगी में एक ऐसे पड़ाव से उबर कर बाहर आने में जो आपने एक साल पहले देखा जब आपको ब्रेन स्ट्रोक हुआ था। क्या हुआ था उस वक्त?
हम्म। उस वक्त मैं मैं चल रही थी मगर मेरा पैर रपट गया, मैं फिसल गई और सर के बल गिरी मैं। And I fell on my motor cortex, जहाँ वो क्लॉट होता है, clot passes through the brain, and it was the the motor center, speech and movement, उस पर वो होता है, उसको कंट्रोल करता है वो सेंटर। तो अब मेरी चाल ढाल में फ़र्क आ गया है, मेरी स्पीच में फ़र्क आ गया है।
लेकिन आपकी हिम्मत में कोई फ़र्क नहीं आया सुरेखा जी, आज भी आप उसी हिम्मत से काम कर रही हैं। आपका लेटेस्ट प्रोजेक्ट जो है उसके बारे में बताइए, क्योंकि आप उसकी प्रमोशन में भी लग गई हैं।
जी हाँ, my latest project is a short film with Zoya Akhtar called Ghost Stories. बहुत छोटी सी फिल्म है, बहुत मज़े से डायरेक्ट की उन्होंने। She is a wonderful director, she is very focused and she knows exactly what she wants.
So how was it like working for this role, especially coming back from your injury?
नहीं, इस रोल में मुझे ज़्यादातर वक्त पलंग पर लेटे रहना पड़ता है, तो मेरे लिए आसान था। I could manage it.
Ghost Stories.
हाँ, I could manage it.
Ghost Stories सुन के ही लगता है कि ये तो हॉरर पर बेस्ड होगा,
हल्का सा है ऐसा उसमें, एक उसका पुट है हॉरर का।
तो यानी हम ये माने you are back to work now Surekha ji.
I am back to work and I wish I could get more more work. I love my work. I love my work. I love employing whatever I've learned over the years. I love using those things.
आपकी ज़िंदगी एक ऐसी कहानी भी है सुरेखा जी जहाँ पर आपकी फैमिली में कोई एक्टिंग से किसी का सरोकार नहीं था और आप एक्टिंग में आ गई। परिवार का उस वक्त क्या रुख था?
परिवार का रुख तो ये था कि मेरी माँ तो बहुत इनकरेज करती थी, वो तो she was a very emancipated lady, बहुत आज़ाद ख्याल थी मेरी माँ। तो काफ़ी हद तक उनकी वजह से जो मेरा एक एटीट्यूड बन चुका है काम को लेकर, वो कहती थी कभी झूठ मत बोलना, ये सिखाया उन्होंने मुझे।
और आपके पिताजी आपके पिताजी पायलट थे, फादर वाज पायलट, तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि आप आर्मी बैकग्राउंड से थी, वो अनुशासन आपकी ज़िंदगी में हमेशा रहा।
पायलट थे, यस। हाँ, रहा था कुछ हद तक।
आज भी क्या आपके ज़िंदगी में कुछ ऐसा है जिसको आपको लगता है कि काश ये नहीं तो ये कर लेती, अगर आप एक्ट्रेस नहीं होती तो आप क्या होती?
अगर ऐसा ना होता तो क्या होता फिर?
अगर <laughs> नहीं, लेकिन अगर आप एक्ट्रेस नहीं होती, अगर Surekha Sikri एक एक्ट्रेस नहीं होती तो क्या कभी सोचा कि कुछ और भी बन सकती थी?
हाँ हाँ, मैं I would have been a singer.
Really?
हम्म।
आपको गाने का शौक था?
मुझे गाने का शौक था, एक वक्त था,
हाँ। कभी सीखा गाना आपने?
कभी नहीं सीखा।
सीखने की तमन्ना रह गई?
हाँ, तमन्ना रह गई सीखने की, सही ढंग से सीखने की।
मगर आप कभी गाती हैं? कभी अपने रोल तो ऐसा किया नहीं है जिसमें आपने कभी गाया हो, लेकिन नहीं किया।
नहीं, कोई गाना वाला रोल मैंने नहीं किया।
<laughs> तमन्ना रही कभी कि हाँ गाया जाए।
हम्म।
अच्छा, इतनी गुणवत्ता आपके हर रोल में नज़र आती है, आपका एक लेवल एक्टिंग का हर जगह होता है, एक कॉन्फिडेंस होता है देखने वाले को भी कि हाँ दादी सा या सुरेखा जी तो इसको कर ही डालेंगी। तो एक गुणवत्ता कैसे बनाए रखती है आप अपनी एक्टिंग में, फिल्म दर फिल्म, सीरियल दर सीरियल, कैसे?
क्योंकि जिस तरह मैं उस किरदार को देख देखती हूँ और दर्शाती हूँ, उसमें एक ऐसी बात होती है कि जो एक सचमुच का ह्यूमन बीइंग हो और अलग-अलग सिचुएशंस में उनका क्या रिएक्शन होगा एज अ ह्यूमन बीइंग।
जी, चलिए आपकी ज़िंदगी के बारे में कुछ छोटी-छोटी बातें जानने के लिए मैं आपसे कुछ रैपिड फायर क्वेश्चंस पूछूं, जवाब देंगे?
हाँ, ज़रूर ज़रूर।
जी, कौन सा रोल है जिस पर आपको बहुत गर्व है कि आपने किया है?
बालिका वधू,
दादी सा।
दादी सा, वो बहुत सोच समझ के मैंने किया वो role. I did not want to play a conventional negative character.
कभी कोई दिन बड़ा बुरा बीता हो तो उसको अच्छा महसूस करने के लिए आप क्या करती हैं?
मैं देखती हूँ कि ये क्या हो रहा है, उसको थोड़ा खोल खोल कर देखती हूँ कि क्या वजह है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है।
अच्छा, और अगर अच्छा फील करने के लिए आप गाना सुनना पसंद करती हैं या फिल्में देखना पसंद करती हैं?
हाँ, गाना सुनना, म्यूज़िक सुनना पसंद करती हूँ मैं।
कोई ऐसा व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में जिसने आपको बहुत कुछ सिखाया हो, ज़िंदगी का सबक सिखाया हो?
My mother,
आपकी सबसे पसंदीदा फिल्म कौन सी है?
my fair lady.
बहुत मज़ा आया। मैंने शुरू में एन एस डी ज्वाइन किया था, तभी देखी थी मैंने वो फ़िल्म।
अच्छा, आ, आपकी पसंदीदा एक्ट्रेस कौन है?
कोंकणा सेन शर्मा।
आ, अगर आपको घूमना फिरना हो तो किस तरह की जगह पसंद है आपको?
किसी भी पहाड़ी जगह पे।
क्या कोई ऐसी बात है ज़िंदगी की जिससे आपको नाराज़गी हो या आप बदलना चाहती हो?
मैं सोचती हूँ कि ये स्ट्रोक क्यों हुआ मुझे, तो लोग कहते हैं इसके पीछे भी कोई कारण था। और लोग कहते हैं बी ग्रेटफुल, तो मेरी समझ में नहीं आता how I can be grateful for this disability.
So you wish it had not happened actually.
I wish it had not happened.
अगर आपकी ज़िंदगी पे फिल्म बनाई जाए तो आप किसे चाहेंगे कि वो रोल प्ले करे आपका?
मैं खुद।
<laughs> अगर आपके पास ज़िंदगी का एक दिन बचा हो, क्या कुछ करना चाहेंगे आप उस एक दिन में?
हम्म। फिर मैं देखना चाहूँगी वो नीला आसमान और वो सारे पेड़ और वो नदियाँ जो मुझे प्यारे लगते हैं। ऐसा सोचूंगी कि आखिरी बार देख, देख रही हूँ इन चीज़ों को।
अच्छा, ज़िंदगी में अब आगे और क्या करना चाहती हैं आप?
आगे मुझे बहुत अच्छे अच्छे रोल्स और बहुत अच्छे तरीके से करने हैं।
सुरेखा जी, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं और हम ये उम्मीद करते हैं कि जिस हिम्मत के साथ आप इस ब्रेन स्ट्रोक से बाहर निकली हैं और इस मंच तक पहुंची हैं कि आज भी आप काम पर वापस आ गई हैं, हमारी शुभकामनाएं। बहुत जल्द हम भी देखना चाहेंगे कि जिस हिम्मत के साथ आप रिकवर कर रही हैं, आप जल्द ही चलना फिरना भी शुरू करें और जल्द ही अपने मन के वो सारे रोल्स कर सकें जो करने की आप इच्छा रखती हैं।
अरे thank you,
Thank you so much हमसे बात करने के लिए।
thank you.
तो ये थी हमारे साथ Surekha Sikri जी, जिन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आज के इस Tejasvini कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक और Tejasvini के साथ। नमस्कार।